सब्सक्राइब कीजिए मूवी स्टॉक को और बेल आइकन दबाए ताकि इससे रिलेटेट कोई भी डीटेल्स आप मिस ना कर सके हेलो फ्रेंड्स तो हम आज बात करने वाले हैं जस्टीज ली के ट्रेलर के बारे में अब कई लोग कहेगे कि इसका ट्रेलर तो आच चुका है तो मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ वेल मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जस्टीज ली के फाइनल ट्रेलर के लिए तो क्या है वो चलिए देखते है So friend Justice Lee के मेरे हिसाब से तीन ट्रेलर आ चुके है लेकिन फाइनल ट्रेलर तो बनता ही है क्योंकि इस ट्रेलर में काफी कुछ खास होता है और ये ट्रेलर सिर्फ फैंस के लिए होता है क्योंकि काफी लोग जो इस फिल्म से नहीं जुड़े होते वो इसका स्टार्ट का ट्रेलर ही देखकर फिल्म को जज़ कर लेते है कि फिल्म कैसी होगी लेकिन जो बात फाइनल ट्रेलर की होती है वो कुछ अलगी होती है क्योंकि फाइनल ट्रेलर में डाइरेक्टर वो चीज दिखाता है जिसके चलते इसके फैंस और भी जादा एक्साइट हो जाए इस फिल्म को देखने के लिए तो DC ऐसा ही कुछ करने वाला है Justice Lee के फाइनल ट्रेलर में तो ऐसा क्या दिखाने वाला है Justice Lee के फाइनल ट्रेलर में जैसे हमारे MCU में केविन है वैसे ये है तो बात आती है Justice Lee के ट्रेलर के रिलीज डेट की वेल रिलीज डेट कन्फर्म नहीं है लेकिन मैं आपको बताता हूँ के वो ट्रेलर कब आएगा वेल ये ट्रेलर आएगा 8 अक्तुबर से 11 अक्तुबर के बीच में अब उस दिन ऐसा क्या है वेल उस दिन New York का Comic Con Festival है तो उन तीन दिनों में हमें काफी ट्रेलर देखने मिलने वाले है जहां तक मुझे पता है लेकिन उस Comic Con Even में ये कन्फर्म है कि Justice Lee का फाइनल ट्रेलर ज़रूर आएगा अब ये मत पूछना कि उस Comic Con Even में Infinity War का ट्रेलर आ सकता है या नहीं वेल मैं उसके बारे में शौर नहीं कहता और भी दूसरी Movies के ट्रेलर उस इवेंड में दिखाए जा सकते है लेकिन Justice Lee का ट्रेलर फाइनल है क्योंकि जब भी कोई ट्रेलर रिलीज होने वाला होता है तो कमपणी उसके पोस्टर्स लाँच करती है ऐसा ही कुछ Justice Lee के साथ हुआ है Justice Lee के नए पाँच पोस्टर्स रिलीज किये गए है जो काफी कूल है तो एक नजर उन पोस्टर्स पर भी दाल लेते है एक पोस्टर है Flash का जो काफी जबरदस लग रहा है दूसरा Cyborg का जिसमें हम Cyborg को पूरी तरीके से देख सकते है कि वो किस तरीके का दिखता है तीसरा पोस्टर है Aquaman का जो काफी घुसे में लग रहा है और चौता Wonder Woman का जो काफी कलरफुल लग रही है इस पोस्टर में और आखरी पोस्टर है हमारे Batman का वेल Batman की बात ही अलग है क्योंकि मैं Batman का बहुत बड़ा फैन हूँ वेल इस पोस्टर में आपने ध्यान दिया होगा उपर सभी कैरेक्टर के लोगो है जिन में से एक लोगो Superman का भी है लेकिन प्राब्लम ये है कि इन पोस्टर में Superman का पोस्टर नहीं है तो बस ये थी वो पोस्टर की डिटेल और साती साथ Justice League का फाइनल ट्रेलर कब आने वाल वेल तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को लाइक और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुली मत भूलेगा तिल देन बाए